आज मैं आपको गीता के उपदेश के बारे में बताने जा रहा हूँ, जो कि श्री कृष्ण ने अर्जुन को बताए थे। भगवत गीता के उपदेश इस प्रकार है। ये गीता का उपदेश वो परम सत्य है जिसे अपनाकर हर व्यक्ति दुख क्लेश मुक्त होकर सफल सुखद जीवन जी सकता है। इस लेख में गीता की ग्यारह ऐसी बातें बताई गई है जिसके ज्ञान की जरूरत हर व्यक्ति को पड़ती है। मनुष्य का संघर्ष जितना बाहरी होता है, उतना ही आंतरिक भी चलता रहता है दोस्तों। सोच और क्रम का संतुलन ही सफल जीवन का मंत्र है। सही, गलत और उचित निर्णय की दुविधा में फंसे व्यक्ति को गीता के इन उपदेश से मानसिक संबल और धैर्य मिलता है। गीता का प्रथम उपदेश मृत्यु से भय व्यर्थ है। श्री कृष्ण कहते हैं दोस्तों, हर व्यक्ति के मन में मृत्यु का भय होता है। इस संसार का जब से निर्माण हुआ है तब से जन्म मृत्यु का चक्र चलता आ रहा है। यह प्रकृति का नियम है। इस सत्य को स्वीकार करके भय मुक्त होकर आज में जीना चाहिए। किसी को भी आने वाले पल के बारे में कुछ नहीं पता होता दोस्तों, लेकिन इस संशय में भयभीत रहने से जीवन नहीं जिया जा सकता। दूसरा उपदेश, हमेशा स्वार्थी होना गलत है दोस्तों। जो व्यक्ति हमेशा स्वार्थ प्रेरित होकर फल की चिंता करते हुए कर्म करते हैं और सिर्फ फल ही उन्हें कर्म करने को प्रेरित करता है, ऐसे लोग दुखी और बेचैन रहते हैं, क्योंकि उनका दिमाग हमेशा इसी उलझन में फंसा रहता है कि उन्हें क्या फल मिलेगा। स्वार्थी व्यक्ति सुखी नहीं रह पाता और ऐसे व्यक्ति से कोई भी संबंध नहीं बनाना चाहता। इसीलिए स्वार्थ से ऊपर उठे और दूसरों का हित भी सोचे। तीसरा उपदेश, विश्वास की ताकत। श्री कृष्ण कहते हैं, तुम अपने विश्वासों की उपज हो। तुम जिस चीज में विश्वास करते हो तुम वही बन जाते हो। जो स्वयं पर विश्वास करते हुए लक्ष्य की ओर बढ़ते रहते हैं उन्हें सफलता जरूर मिलती है, अवश्य मिलती है। अगर व्यक्ति अपने लक्ष्य के लिए क्रम में पूरे मन से लग जाता है और उसे क्रम करने से खुशी मिलती है तो सफलता उससे दूर नहीं होती दोस्तों। चौथा उपदेश, कर्म सबसे ऊपर आता है। श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं कि व्यक्ति कर्म करने के लिए ही पैदा हुआ है और बिना कर्म किए कोई रह नहीं सकता। फल की चिंता करना व्यर्थ है पात्र, क्योंकि इससे मनुष्य का मन काम से भटकने लगता है, किसी क्रम से सफलता नहीं मिलती तो क्या हुआ, असफलता भी ज्ञान के द्वार खोलती है। अगर बिना फल की चिंता किए कर्म करते रहोगे तो सफलता और मन की शांति जीवन भर तुम्हारा साथ नहीं छोड़ेगी। जो कर्म फल इसे विरक्त होकर कर्म करता है उसका आध्यात्मिक ज्ञान बढ़ता जाता है। पांचवा उपदेश, क्रोध से सबका नुकसान होता है। श्री कृष्ण कहते हैं, क्रोध या गुस्सा करना व्यक्ति के दिमाग में उथल-पुथल पैदा कर देता है। आवेश में विवेकहीन होकर कई बार व्यक्ति अपना ही नुकसान कर बैठता है या फिर अपनी ही मानसिक शांति को भंग करके खुद को कष्ट देता है। क्रोध की अग्नि में क्रोध की अग्नि में बुद्धि और तर्क नष्ट हो जाता है और व्यक्ति बिना विचार किए बस अपने अहम की पुष्टि करने वाले काम करता है। गुस्सा व्यक्ति की विचार शक्ति को पन्नू बना देता है और भ्रम पैदा करता है। छठा उपदेश, मन में कंट्रोल जरूरी होता है दोस्तों। मन में कंट्रोल जरूरी होता है दोस्तों। श्री कृष्ण कहते हैं, मन का स्वभाव है कि ये आसानी से भटक जाता है। अगर जीवन को सफलता की दिशा में ले जाना है तो मन को काबू बहुत जरूरी है दोस्तों। श्री कृष्ण कहते हैं कि बार बार प्रयास करने से धीरे धीरे चंचल मन को वश में किया जा सकता है और मन को वश में करने से दिमाग की शक्ति केंद्रित होती है, जिससे कर्मों से में सफलता मिलती लग, मिलने लगती है। अगर मन को वश में नहीं करोगे तो यह आपका सबसे बड़ा शत्रु बन जाता है। सातवां, भगवान में कोई छोटा बड़ा नहीं। दोस्तों, सातवां उपदेश में श्री कृष्ण कहते हैं, भगवानों में कोई छोटा बड़ा नहीं। इस संसार में ईश्वर कई रूपों में जाना जाता है, इसमें से कोई भी रूप बड़ा छोटा नहीं। परमात्मा का हर रूप समान है, जिसे हर नदी अंत में सागर में जाकर मिलती है, वैसे ही हर धर्म, मत और संप्रदाय की संप्रदाय की धाराएं परमात्मा रूपी समुद्र में समा जाती है। यह संसार परम पिता का ही स्वरूप है, वो हर कण में विद्यमान है। आठवें उपदेश में श्री कृष्ण कहते हैं, ध्यान करने से परमात्मा का अनुभव किया जा सकता है। श्री कृष्ण कहते हैं कि शारीरिक क्रम से ज्ञान का मार्ग उच्च है और ज्ञान मार्ग से भी ऊपर ध्यान मार्ग है। ध्यान मार्ग पर बढ़ने से ईश्वर को अनुभव किया जा सकता है। जो व्यक्ति मन और इंद्रियों को शांत करके पूर्व विश्वास से अपना ध्यान भगवान में लगाता है, इसे ईश्वर का ज्ञान और अस्तित्व अवश्य अनुभव होता है।
जो हर जगह हर जीवन मनुष्य में ईश्वर को देखता है, सब सबके हित में लगा रहता है, उस पर परमपिता अवश्य कृपा करते हैं। ज्ञान मार्ग हो या भक्ति मार्ग, समर्पण, प्रेम, विश्वास ही आपको ईश्वर के प्रकाश की ओर ले जाता है। भगवान की पूजा बहुत से लोग करते हैं, लेकिन उनको शांति क्यों नहीं मिलती? क्योंकि भगवान आपके मन में निवास करता है, उसे पता है कि आपका भाव क्या है। आठवां उपदेश, कर्तव्य पालन जरूरी। भगवान श्री कृष्ण आठवें उपदेश देते हुए कि कहते हैं कि हर व्यक्ति को अपने कर्तव्य का पालन करना चाहिए। यदि धर्म है, अगर अपने कर्तव्य का पालन नहीं किया जाता है तो मन में अशांति और दुख प्राप्त होता है। अपनी पसंद नापसंद, मोह, बेर को किनारे रखकर अपना कर्तव्य करो। किसी अन्य व्यक्ति का कर्म आपको कितना भी आकर्षित करे, उसके प्रलोभन में न आए। कष्ट में रहते हुए भी अपना कर्म करना दूसरे की नकल करने से श्रेष्ठ है। अपने कर्म और कर्तव्य का पालन ही जीवन का सही मार्ग है पात्र, क्योंकि कर्म करना आक्रमणता से हमेशा बेहतर है। कर्तव्य में दोष के देखकर पीछे न हटे, क्योंकि हर क्रम में कोई न कोई छोटा बड़ा दोष हो सकता है, जैसे अग्नि के साथ धुआं भी होता है। सदैव कर्म करो, कर्म करने से पहले विचार करो, लेकिन बहुत ज़्यादा विश्लेषण मत करो। अधिक विश्लेषण संशय और आक्रमणता पैदा करता है। ग्यारहवा उपदेश, अधिक शक करने वाला कभी खुश नहीं रहता। श्री कृष्ण गीता में कहते हैं कि संशय, शक करने वाले का विनाश हो जाता है। इसीलिए संदेह करने से बचें। अधिक संदेह करने से मन की शांति भंग हो जाती है और व्यक्ति भ्रमित होकर अपने संबंधों को नष्ट कर डालता है। जिसे शक करने की आदत पड़ जाती है उसे इस लोक का परलोक में भी शांति नहीं मिलती। सत्य की खोज ठीक है, लेकिन बिना सच जाने कल्पनावश होकर संदेह करने का अंत दुख, क्लेश, पक्षपात के रूप में होता है। अति करने से बचे। जीवन में संतुलन बहुत जरूरी है। किसी भी चीज की अति करना अच्छा नहीं है, जैसे कि सुख आने पर प्रमाद करना और दुख आने पर निराश में डूबे रहना, दोनों ही गलत है। असंतुलन जीवन की गति और दिशा को बाधित करता है, जिससे अनावश्यक कष्ट और दुखों का जन्म होता है। जिसके मन विचार और क्रम में संतुलन है, उसे ज्ञान मिल जाता है और ज्ञान से ही सदा के लिए शांति संतुष्टि मिलती है। दोस्तों।